हाँ जी, सारा बयान राम राम। मैं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद बबलू खोखर। देखो, आज अपना सेकंड चैप्टर है, जो सेकंड पार्ट है, कल का चैप्टर था, हम मुगल लगान व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। पहले हमने बात की थी मुगल जो प्रशासनिक संबंध वगैरह मुगलों का, उनके बारे में हमने बात की थी। आज हम किसके बारे में बात करेंगे? मुगलों की मनसबदारी व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। मनसबदारी क्या है, उनकी लगान व्यवस्था कैसे थी, वो कैसे लगान लेते थे, टैक्स कैसे लेते थे, इसके ऊपर पूरी ये चैप्टर का पूरा पूरा अपना क्या रहेगा, वीडियो रहेगा। क्या रहेगा अपना पूरा वीडियो किसके ऊपर रहेगा? वित्त और लगान के बारे में। किसके बारे में? मुगलों की वित्त और लगान के बारे में। ठीक, हाँ जी भाई, सारों को गुड इवनिंग, जो भी कमेंट वगैरह कर रहे हैं मेरे भाई बंधु। Satish S K good evening sir ji, good evening भाई आपको। ठीक है, अब अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। देखो, वित्त और लगान की बात करते हैं। वित्त और लगान की व्यवस्था की बात करते हैं। सबसे पहले हमें अगर कोई भी चीज पूछे कि लगान क्या है, अब ये मुगल साम्राज्य पूरा था, प्रशासन में बता चुका हूं प्रशासन वो कैसे करते हैं, लगान कैसे लेना है, कि पैसे कैसे वसूलने हैं। इसके लिए सबसे पहले कि ये अपन मुगल लोग थे, जो भी मुगल है वो अपना पैसा कैसे आता था, पहला पैसा आता उनका वार से। जिस राज्य पे अगर वो आक्रमण करते, इधर आक्रमण करेंगे साउथ में, तो यहाँ से लूट से जितना भी हिस्सा आता था उसका पांचवा भाग वो उनका राज्य की आमदनी थी। तो पहला साधन क्या है? पांचवा, पांचवा भाग किसका? लूट का। ठीक, आगे अब दूसरा, अगर व्यापार में अगर आज भी हम देखें कि इंडियन गवर्नमेंट है, जो हमारी भारत सरकार है, भारत सरकार के पास सबसे ज़्यादा पैसा किससे आता है? लोग कहते हैं हम टैक्स देते हैं। सबसे ज़्यादा पैसा आता है निगम कर से। निगम कर का मतलब है, मैं कोई एमसीडी वगैरह की इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, कॉर्पोरेट टैक्स होता है, वो कॉर्पोरेट टैक्स जो निगम कर है, वो किन बड़ी बड़ी कंपनियां, मल्टीनेशनल कंपनियां, जो बड़ी कंपनियां होती है, जो एमएसएमई में नहीं आती, मीडियम स्मॉल सेक्टर में नहीं आती, उन पर लगाया जाता है कॉर्पोरेट टैक्स, तो उनसे भी पैसा आता है। तो मुगलों के टाइम में भी कारखाने थे, जितनी भी इंडस्ट्री थी, मान लो कि इस तरफ इंडस्ट्री है, इस बेल्ट में, गंगा वाले बेल्ट में, यहाँ से लगान व्यवस्था के लिए वो पैसे आते थे उनसे, ठीक, टैक्स के लिए। तो दूसरा बता सकते हो व्यापार से, लगान से। तीसरी थी स्थानीय कर। देखो मैंने स्थानीय कर के ऊपर भी बात की थी कि स्थानीय कर क्या है। देखो औरंगजेब जैसे ही बादशाह बनते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया, आप जाके देखना, जो अगर कोई नया बच्चा आया है कि जिसको औरंगजेब के बारे में कुछ जानना हो जाता, औरंगजेब जैसे हिंदुस्तान के बादशाह बनते हैं अपने फादर किनको, शाहजहां को हटा के, तो 1500 जैसी बनते हैं बादशाह बनते समय क्या करते हैं, 80 कर क्या करते हैं, खत्म कर देते हैं। कितने कर खत्म करते हैं? 80 कर। और बनते कब हिंदुस्तान के बादशाह? 1658 में। कौन बनते हैं? औरंगजेब। क्या बनते हैं हिंदुस्तान के जैसी बादशाह बनते, कितने कर खत्म करते हैं? 80 कर खत्म करते हैं। तो उन 80 कर को मुगल बादशाह औरंगजेब क्या बोलते थे? स्थानीय कर। तो स्थानीय तो मैंने आज बोला, ये तो हिंदी का शब्द है, उस समय क्या बोला जाता था स्थानीय करों को? अवाब कर। क्या बोला जाता था? अवाब कर।
क्या बोला जाता था? अवाब कर। ये औरंगजेब ने खत्म किए थे। तो औरंगजेब से पहले जितना भी पैसा वगैरह आता था इन अवाब कर, उससे भी आता। अवाब कर का मतलब जैसे परिवहन, जैसे टोल टैक्स वगैरह हो गया, चुंगी नाके पे जो भी टैक्स वगैरह लिए जाते हैं, जैसे किसी स्टेट में घुसते हो, स्थानीय कर, लोकल कर वगैरह ये थे। उसके बाद में अकबर से पहले देखो, अकबर तो मुगल काल की बात हो रही है, तो बाबर और हुमायूं के टाइम जजिया और जकात लिया जाता था। क्या लिया जाता था? जजिया और जकात। अब जजिया के बारे में मैं बता चुका हूं कि जजिया को पिछले वीडियो में बताया था, जजिया हिंदुओं पे लगाया जाता था, एक सैन्य कर था। अरे जकात क्या है? जकात मुस्लिमों के ऊपर कर था। मुस्लिमों पे यह कर था कि धार्मिक कर था मुस्लिमों के ऊपर कि वो अपनी संपत्ति का, मतलब अपनी प्रॉपर्टी का एक बटा चालीस, मतलब एक बटा चालीस क्या दे, टैक्स में दे, मतलब अपनी संपत्ति का कितना परसेंट दे, दो पॉइंट पांच परसेंट संपत्ति में का क्या देगा, जकात के रूप में सरकार को टैक्स देगा। और जजिया कर हिंदुओं पे लगा था, उनके इसलिए लगा था कि हम शुरू जजिया कर बारह परसेंट पंद्रह परसेंट प्रत्येक इंसान को दिरम के अनुसार डिवाइड कर रखा। तो जजिया और जकात को किसने बंद किया? अकबर ने। लेकिन मुगलों के आय का साधन था, अकबर से पहले तो था। अकबर ने क्या किया, इनको खत्म कर दिया, ये आय के साधनों में खत्म कर दिया। लेकिन औरंगजेब ने इन्हीं साधनों को वापस शुरू किया, हमने पढ़ा था। अब आगे चलते हैं इसी चीज में। प्रतीक भाई आपको भी गुड इवनिंग है। विवेकानंद कुमार जी सर, ओके भाई आगे चलते हैं। देखो आय के साधन के रूप में मैंने कहा, अब आय के साधन के रूप में ओ हो हो, देखो थोड़ी बहुत नई पीपीटी टाइप है, आज थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आ रही है इसमें। देखो अब ये तो आय के साधन के रूप में मैंने बताया कि व्यापार वगैरह ट्रेड वगैरह से हो रहा है, लेकिन एक और था जिनसे राज्य की आय होती थी, वो थी जमीन, जहां पे किसान खेती करता था, उस जमीन से लगान लेना। किससे लेना? लगान लेना। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं? लगान व्यवस्था। तो अब लगान व्यवस्था क्या थी? देखो लगान व्यवस्था में था कि जब बाबर का शासन था, जब बाबर हिंदुस्तान के बादशाह बनते कब? पंद्रह सौ छब्बीस से हिंदुस्तान के जब बादशाह बनते हैं पानीपत के वार के बाद में, तो उन, उन्होंने जमीन को क्या किया, किसानों से कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, डायरेक्ट अपने जागीरदारों में जमीनें डिवाइड कर दी। किसमें डिवाइड कर दी? जागीरदारों में जमीनें क्या की, डिवाइड कर दी। किसने? बाबर ने। तो क्या किया, जमीनें किनको दी? जागीरदारों को। और जागीरदार क्या करते हैं, जमीन से लगान लेके बादशाह को देते हैं। किसको? बाबर को। अब जैसे ही हुमायूं के बाद, बाबर के बाद में हुमायूं आते हैं, हुमायूं के बाद में शेरशाह सूरी आते हैं। शेरशाह सूरी क्या करते हैं, लगान व्यवस्था में सुधार करते हैं और जागीरदारों से जमीन छीन लेते हैं और किसानों से डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं। अब जैसे ही हुमायूं, जैसे शेर सूर डायनेस्टी जाती है, वापस हुमायूं बादशाह बनते हैं शेरशाह को रिप्लेस करके, शेरशाह के बेटे को रिप्लेस करके।
वो वापस जागीरदारी व्यवस्था लागू कर देते हैं। कौन? हुमायूं। फिर भी लगान नहीं आ रहा है, पैसा आना चाहिए राज्य को, वो नहीं आ रहा है। हुमायूं के बाद में हिंदुस्तान के बादशाह बनते हैं अकबर। अकबर जैसे हिंदुस्तान के बादशाह बनते हैं तो वो पंद्रह में अपना अर्थ मंत्री मतलब वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री किनको बनाते हैं? मुजफ्फर खां को। अब मुजफ्फर खां क्या करते हैं, मुजफ्फर खां को एक काम दिया जाता है कि आप लगान का काम करिए। किसका काम करिए? लगान का काम करिए। तो मुजफ्फर खां लगान का काम करने के लिए जमीन को समझना होगा, हिंदुस्तान की जमीन को समझने के लिए दस कानून को, कानून को कौन, जो लेखा बही खाते वगैरह होते हैं, दस कानूनगो को बुलाया और हिंदुस्तान की पूरी जमीन मतलब जो मुगलों के अंडर में थी उनकी पैदावार के बारे में जानने की कोशिश की। ऐसे जान के उसने कहा कि जितनी पैदावार हुई है उस पैदावार के आधार पर हर साल लगान लिया जाएगा। तो उसने एक पद्धति अपनाई और उस पद्धति को बोला गया उस समय जाब्ता हर साला। क्या बोला गया? जाब्ता हर साला। जाब्ता का मतलब जब्त की हुई हर, हर साला, हर साला का मतलब हर साल। तो जाब्ता और हर साला क्या है? जाब्ता हर साला एक लगान पद्धति थी मुगलों में। कब से? पंद्रह सौ चौसठ से पंद्रह सौ सत्तर के बीच में जाब्ता हर साला। अब मुजफ्फर खां के बाद में नए वित्त मंत्री आते हैं, वो इस जाब्ता हर साला को हटा के एक नई पद्धति लाते हैं। उस पद्धति का नाम था, उस पद्धति का नाम है नसक ननकूत। अब न, नसक ननकूत क्या? जाब्ता हर साल के बाद में कहते हैं UPPSC या UPPCS आपसे पूछे नसत ननकूत का संबंध किससे है और अकबर के किस शासन टाइम में लगाया गया, तो पहला याद रखना पंद्रह सौ सत्तर के टाइम में लगाया गया। नसक नन कनकूत, सॉरी नसत कनकूत कब लगाया गया? पंद्रह सौ सत्तर के टाइम में लगाया गया। अब इसमें क्या था? इसमें यह था कि जैसे होता है ना कि कोई अगर ढेरी वगैरह लगा दे उसको दे के कि ठीक आधा दे दो, आइडिया के आधार पे आइडिया लगा के लगान लेना कि हाँ ठीक है, हाँ इस साल इतना होगा, अनुमान के आधार पे लगान लगाना, अनुमान के आधार पे किसान से लगान लेना। उसके बाद में भी फिर भी राज्य की आय नहीं बढ़ी, तो हिंदुस्तान को या मुगल सम्राट को मिलते हैं वित्त मंत्री टोडरमल। टोडरमल जी के बारे में मुझे लगता है सबको पढ़ना चाहिए। वित्त मंत्री थे किसके? नौ रत्नों में भी इनकी भूमिका थी अकबर के। टोडरमल जी जैसे वित्त मंत्री बनते हैं पंद्रह सौ अस्सी में, कब बनते हैं? पंद्रह सौ अस्सी में। टोडरमल जैसे जैसे अभी देखो कैबिनेट मिनिस्टर है अपने निर्मला सीतारमन जी है। अब उनके असिस्टेंट कौन है? स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? Siddharth Chaudhary. State finance minister शायद सिद्धार्थ चौधरी है, ये ये नाम या सिद्धार्थनगर स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर है, जैसे अर्जुन मेघवाल वगैरह थे स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर वगैरह, तो वैसे फाइनेंस मिनिस्टर नीचे होता है स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर। वैसे ये कैबिनेट मंत्री के रैंक के थे कौन? हुमायूं, अकबर के टाइम टोडरमल जी। टोडरमल को सहायता देने के लिए स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर के लेवल का कौन था? वो थे ख्वाजा शाह मंसूर। इन दोनों ने मिलके जो पहले के वित्त मंत्री मुजफ्फर खान ने जो लाया था क्या, जाब्ता हर साला, इसका नाम बदल के कर दिया जाब्ता दह साला। जाब्ता दह साला का मतलब था कि 10 साल में जमीन का क्या करना, जाब्ता 10 साल देखो ये रहा टोडरमल द्वारा दह साला, जाब्ता 10 साला को क्या कर दिया, दह। दह का मतलब है 10। अब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछे दह साला क्या है, कौन लेके आए? टोडरमल। टोडरमल आओ कैसे स्टेटमेंट दे दिया, टोडरमल के द्वारा जाब्ता दह साला लाया गया, तो उनका सहयोगी कौन थे? ख्वाजा मंसूर शाह। ठीक, अब जाब्ता दह साला में यह किया गया कि 10 साल के लिए देखो सबसे पहले टोडरमल ने जितने भी कानून को थे, जितने भी पटवारी थे मुगल राज्य के, सारों से जमीनों के बही खाते मंगवाए कि कितनी पैदावार हुई है, एकदम पूरा पैमाने के साथ आंकड़े मंगवाए। उन आंकड़ों के साथ गहन अध्ययन के बाद में 10 साल के लिए लगान फिक्स किया गया। किस, कितने सालों के लिए लगान फिक्स किया गया? 10 साल के लिए। अब आपसे कोई पूछे तो आप इसके ऊपर मुझे लगता है एग्जाम में आंसर दे दोगे कि जाब्ता 10 साल क्या और जाब्ता हर साल क्या है, कौन लेके आया मुगलों के टाइम पर। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या क्या किया जाता है एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब ये दह साला था, देखो बहुत सारे आप अगर यूट्यूब पर वीडियो वगैरह देखोगे, अकबर ने ये जमीनें नपवाई, ऐसे नपवाई, वैसे तो मैं कर नहीं सकता वो हरकत तो, कि वो छपरी वाली हरकत होती है। मेरे को चाहिए कि एग्जाम में क्वेश्चन आए वो हरकत हो। ठीक, अब दह साला के अंदर जमीन कैसे नापते थे? आपने सारू ने ये जरी देखी होगी, जरीब ये देखी होगी, जितने भी गांव के हैं सारों ने जरीब देखी होगी, जिनके खेत है, जो किसान फैमिली से, जो नहीं भी वो भी जरीब जानते हैं गांव वाले। अकबर ने अपने शासनकाल में टोडरमल ने जरीब का इस्तेमाल किया। पहले क्या था, अकबर से पहले जमीन यूज की जाती नापने की थी, काई थी, रस्सी धागे वगैरह थे, वो टूट जाते। तो अकबर ने क्या किया, बांस की जरीब बनाई। ये तो लोहे की जरीब है, किसकी बनाई थी जरीब? क्वेश्चन दे दे, बांस की जरीब, और उनके बीच में लोहे की कड़ियां जॉइंट करके रखती थी। अब इससे क्या होता, जमीन नापी जाती थी। अब ऐसे थोड़ा यहाँ पे जमीन जरीब बिछा दी, जमीन नाप ली नहीं। देखो एक जरीब में देखो, ये जरीब में ऐसे देखा सिंगल है, ये डबल है, ये डबल है, ये डबल है, मतलब ये एक आता है, इसका मतलब था एक जरीब का एक गज पूरा, दो आते ही दो गज पूरा, तीन आते ही तीन गज पूरा। तो उसी समय बीघा नापा गया। तो अकबर ने बीघे की एक अपनी पैरामीटर सेट किया, क्या कि अगर एक बीघे का मतलब है 60 गज ऐसे हो, इस जरीब से नापा जाएगा। ये जरीब किसकी होगी? बांस की, और 60 गज ऐसे हो, साठ और साठ, तो ये कितना गज स्क्वायर फीट हो गया, ये ये कितना वर्ग गज हो गया? मेरी मैथ कमजोर है, आप देखना छत्तीस सौ होता है या कितना होता है, ठीक है। तो आपको कोई पूछे जरीब, जरीब के बारे में जानने की कोशिश करना, अकबर ने कौन सी जरीब यूज की थी? बांस की, अपनी भूमि की नापने के लिए, भूमि नापने के लिए, ठीक है। अब आगे, अब कि मैंने कहा कि गज, अब गज का पैमाना क्या होगा? कि मैंने कहा था कि आपको कि साठ गज, कि भाई साठ गज होगा, तो साठ गज का भी कोई पैमाना तो होगा ना। अकबर से पहले गज का जो भी पैमाना नापा जाता था उसको बो, बोला जाता था गज या सिकंदरी। क्या बोला जाता है? ये UPPSC में पूछा हुआ है क्वेश्चन, और UPPSC भी पूछ सकती है आपसे, कोई भी पूछ सकता है। गज या सिकंदरी, अकबर से पहले मापने की इकाई क्या थी? गज को नापने की गज या सिकंदरी। अकबर ने इसको खत्म करके नई गज का पैमाना लेके आए, कौन से? गज इलाई। अब गज इलाई और गज सिकंदरी में डिफरेंस क्या है? देखो डिफरेंस ये है कि उनचालीस अंगुल, अंगुल का मतलब अगर मैं ऐसे नापूं, ऐसे ऐसे करके, एक अंगुल दो अंगुल मेरी हथेली, ठीक है, उनचालीस अंगुल में गज एक गज होता था। किसका गज? गज सिकंदरी का ये पैमाना था नापने का। अकबर की गज इलाई का था इकचालीस अंगुल। कितना अंगुल? इकचालीस अंगुल। तो अकबर ने क्या किया? गज सिकंदरी खत्म किया। सिकंदर खान लोधी कौन थे? इब्राहिम खान लोधी से इनका क्या रिश्ता था आपको जानना चाहिए। इब्राहिम खान लोधी कौन? हिंदुस्तान का पानीपत वगैरह लोधी डायनेस्टी के बारे में पढ़ेंगे जब लोधी आएगा। मैंने यहाँ पे पिक लगाई, ये लोधी गार्डन है, UPPSC का भवन है धौलपुर हाउस। अगर आप दिल्ली वगैरह कभी आओ तो धौलपुर हाउस जाना आप, यार दिल्ली में हो आप कोई तो धौलपुर हाउस जाओगे तो पायलट रोड आएगी, थोड़ा सा धौलपुर हाउस से डायरेक्ट निकलना सीधा पायलट रोड के आगे लोधी गार्डन है, वहां सिकंदर लोधी, बहलोल लोधी, इब्राहिम लोधी सबके ऐसे मकबरे बने हुए और आप घूम के आओ, बहुत बढ़िया जगह है वो, देखोगे, ठीक है। ये सिकंदर लोधी किस गजे सिकंदरी किसने खत्म की? अकबर ने, ठीक। अब उसके बाद में आगे चलते हैं। अब आता है कि गज सिकंदरी, ये मैंने क्वेश्चन दिया आपसे, कोई पूछे एग्जाम में, ये UPPSC के 2010 में भी आया है, 2010 2002 में क्वेश्चन आया था कि गज सिकंदरी और गज इलाई में डिफरेंस क्या था। अरे डिफरेंस दे रखा है, उनचालीस का और इकचालीस का इसमें डिफरेंस था, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछे तो आप इसका जवाब देना, ऐसे नहीं कि भाई मैं जवाब नहीं दूंगा। अब आगे, अब अकबर ने क्या किया, देखो आज भी हम कहते हैं कि भाई ये तो खादर की जमीन है, ये बांगर की जमीन है, ये तराई की जमीन है, सुना होगा, है ज्योग्राफी पढ़ते हैं, खादर, बांगर, भाबर, ठीक है, इस इन जमीनों के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। तो अकबर ने, अकबर के वित्त मंत्री किसने, टोडरमल ने जमीन को चार भागों में क्या किया, डिवाइड किया। सॉरी कितने भागों में डिवाइड किया, चार भागों में। तो पहली जमीन का क्या नाम था, पोजल भूमि, पोलज भूमि, पोजल नहीं, पोलज भूमि। पोलज भूमि का मतलब था जिस जमीन पे हर साल, मतलब पूरे साल, मतलब रबी और खरीफ की दोनों फसलें हो, उस पर चावल भी होंगे, उस पर गेहूं भी होंगे, ठीक है, मतलब पूरे साल उस पे आप फसल पैदा करो, वो भूमि कौन सी होगी, पोजल भूमि। इससे लगान अलग तरीके का लिया जाएगा। जैसे अगर आज पंजाब वगैरह की बेल्ट वाला है, उसमें अच्छी भूमि है, वो पोजल भूमि में आएगी। अगर राजस्थान के एरिया में देखे गंगानगर हनुमानगढ़ ऊपर का अच्छा है, जहां पर इंदिरा गांधी नहर है, नीचे की तरफ आओगे जोधपुर, वहां की जमीन पोजल भूमि में तो नहीं आएगी ना, सॉरी पोलज भूमि तो नहीं आएगी। अब दूसरी आती है परोती भूमि। परोती भूमि वो होती थी जिसमें सिंचाई की जरूरत पड़ती थी। किसकी जरूरत पड़ती थी, सिंचाई की। और एक साल के लिए छोड़ के, एक साल का गैप लेके इसको यूज करते थे। किसको, परोती भूमि को। तो कम उपजाऊ भूमि परोती, थोड़ी सी एक साल के लिए उसे छोड़ना पड़ता था कि अगर घास वगैरह वगैरह वो खा तो। उसके बाद में थी कौन सी भूमि, छच्छर भूमि। छच्छर भूमि में यह था तीन से चार साल का टाइम लिया जाता कि तीन साल के लिए जमीन छोड़ दो या चार साल के जमीन तक कुछ मत बुआई करो, उसके बाद में बुआई करो। तो ये थोड़ी निम्न कैटेगरी की जमीन थी। लास्ट में जमीन थी बंजर भूमि, जो भूमि जिसपे कुछ पैदा ना हो, दस दस साल तक ही कुछ पैदा ना हो, पैदा होता तो थोड़ा बहुत, ऐसी जमीनों में पठार वाली एरिया वाली जमीन रखा जाता था। लगान का अलग अलग तरीका था। अब लगान कैसे लिया जाता था, इन जमीनों पे लगान की क्या व्यवस्था की। देखो दह साला, मैंने कहा दह साला आएगा, दह साला टोडरमल जी लेके आए पंद्रह सौ अस्सी में। इनको कहा कि अगर किसान के खेत में सौ बोरी गेहूं हुई है, कितने बोरी, सौ बोरी, तो कहा कि आप लगान के रूप में एक बटा तीन क्या था लगान, बस कितना लगान था, एक बटा तीन, तो सौ का एक बटा तीन कितना होता है, मतलब तैतीस बोरी दे दो और साथ में ये लो, तैतीस पॉइंट तैतीस होगा ना एक बटा तीन, तो कितना परसेंट टैक्स था लगान का अकबर के टाइम, तैतीस परसेंट। क्वेश्चन पूछे तो आप इसका जवाब देने की कोशिश करियो भाइयों। अब आगे चलते हैं, ये अब जिससे हमने कहा, मैंने पहले बताया कि अकबर के टाइम प्रांतों की पिछले वीडियो में बता रखा है कि प्रांत कितने थे, बारह, जब अकबर चला जाता तो पंद्रह। आज कितने राज्य हैं, प्रांत का मतलब राज्य, आज कितने राज्य, अट्ठाईस। लेकिन क्या रेलवे जोन कितने हैं आज, रेलवे अपनी सुविधा के अनुसार डिवाइड कर रखा है ना अपने आप को।
पहले सोलह थे फिर सत्रह हो गए, अब शायद उन्नीस के आसपास रेलवे जोन है, ठीक है। इस जोन है कि वो अपने अनुसार करते हैं कि हमने अपने जोन के से मान लो ये नॉर्थ जोन हो गया, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट वाला जोन हो गया, साउथ जोन हो गया, सेंट्रल जोन हो गया, जैसे जबल जबलपुर कौन से जोन में, ये रेलवे की बात कर रहा हूं मैं। उसी तरह टोडरमल ने लगान के लिए भी इंडिया को डिवाइड किया, उनको जैसे आज मैं जोन बोल रहा हूं, उस डिवाइडेशन और उस पार्ट्स को बोला जाता था दस्तूर। क्या बोला जाता था? दस्तूर। हिंदुस्तान को किसमें डिवाइड किया? दस्तूरी में। तो दस्तूरी क्या है? लगान के लिए हिंदुस्तान को हिंदुस्तान को डिवाइड करना कि भाई ये एरिया होगा, ये फर्स्ट दस्तूरी, इस इस एरिया को फर्स्ट दस्तूरी, इसको सेकंड दस्तूरी, ठीक है। ऐसे दस्तूरी में डिवाइड करके गल्ला फिक्स कर दिया कि इस एरिया से इतना पेमेंट आना चाहिए। जैसे आज सपोज करो महाराष्ट्र है, मैं महाराष्ट्र की बात कर रहा हूं, देखो महाराष्ट्र में इस एरिया को छोड़ दो आप, इस एरिया को, बाकी तो विदर्भ ले और आपने विदर्भ लैंड जाओगे, मराठावाड़ा की तरफ जाओगे, इधर की तरफ, या फिर ये महाराष्ट्र के इस एरिया में आओगे, पैसा किस में ज़्यादा है, इसमें ज़्यादा है या फिर इसमें ज़्यादा है? आज आप एक काम करोगे, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर, ठीक है, उसके अंदर ये देखोगे कि महाराष्ट्र के लिए तीन सौ इकहत्तर में ए से शुरू करके लास्ट तक कहाँ पे महाराष्ट्र और विदर्भ लैंड, सॉरी महाराष्ट्र में मराठावाड़ा और विदर्भ लैंड के लिए कौन से बोर्ड की स्थापना के लिए क्यों की, क्यों ये पिछड़ा वाला एरिया है, तो इसीलिए हर दस्तूरी का अलग अलग किया गया। अब ये दस्तूरी में क्या होगा अलग, जैसे आज रेलवे के अंदर भी बड़े बड़े कर्मचारी यानी विभाग के अलग लोग होते हैं जिनका डीएम के बराबर पद होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के बराबर पद होता है, नॉर्थ रेलवे जोन का जो मेन अधिकारी होगा सचिव के बराबर उसका पद है। उसी तरह दस्तूरी में भी ऐसे ऐसे अधिकारी लगाए गए, वो अधिकारी क्या करेंगे, पूरी पूरी लगान व्यवस्था को जांचेंगे, देखेंगे कि ये है क्या, लगान व्यवस्था क्या है, ठीक है, लगान का क्षेत्र में हमें कितना लगान लेना है, कितना आना है, कितना नहीं आना है, किसान अगर अकाल पड़ जाता है किसान की जमीन पे करना क्या है। अब इसमें हुआ क्या दस्तूरी में, बाबर से पहले क्या थी, जागीरदारी। बाबर ने जमीन किसको दी, जागीरदारियों को। जागीरदार का मतलब बीच में कहा कि ठीक है आप मुझे दे दो ठेके पे मैं कर दूंगा। अकबर ने सारी जागीरदारी जमीन खत्म कर दी, उसको सेंटर के अधीन लेकर किसानों को डिवाइड कर दी। क्या किया, आपसे पूछे जागीरदारी प्रणाली अकबर के टाइम थी? नहीं थी। अकबर ने जागीरदारी प्रथा खत्म कर दी थी। अमित शर्मा, थैंक यू भाई अमित, आपको भी, ठीक। तो जागीरदारी भूमि क्या की अकबर ने खत्म कर दी थी ना, ठीक। अब आगे क्वेश्चन पूछे तो बताना आपको कि जागीरदारी जमीन किसने खत्म की, अकबर ने। अब आगे, अब अकबर के बारे में कहा जाता है कि अकबर के टाइम किसानों की हालत क्या थी। आपसे कोई पूछे कि अकबर के टाइम किसानों की हालत क्या थी, तो इसके बारे में मैं नहीं कहता हूं, इरफान हबीब भी है, राइटर है history के, आप उनको जानने की कोशिश करना है कि ये किसान की मैंने फोटो लगाई, किसान एकदम खुश है इसके अंदर, इस पिक में आप देखो एक बार। अकबर ने सबसे पहले, किसान लोग कहते हैं कि अकबर ने एक बटा तीन कितना लिया था, एक बटा तीन मतलब तैतीस परसेंट कर लिया।
मतलब बहुत ज्यादा लिया, लेकिन उसने किसानों की जो समस्या थी उनको सुना। दूसरा, जागीरदारों को हटाया। तीसरा, अकबर से पहले भी शेरशाह सूरी ने ऐसी व्यवस्था की थी, एक बटा तीन ही लेता था, तैतीस परसेंट कर लेता था शेरशाह सूरी, लेकिन शेरशाह सूरी ने किसानों पे दो कर और लगाए। आपसे कोई पूछे दो कर कौन थे? जारीबाना कर किस पे लगा? किसानों पे। कोई पूछते जारीबाना कर क्या किसानों से लिया जाने वाला कर किसने लगाया? शेरशाह सूरी ने। उसके साथ महाशिलाना कर किसने लगाया? किसानों पे, शेरशाह सूरी। किसके नाम पे? आप सुरक्षा के नाम पे कि कौन लेता था? शेर। लेकिन अकबर ने यह कर, कर क्या किए? खत्म। जैसे आज आप देखोगे इंडिया में टैक्स होते हैं, टैक्स के स्लैब बने हुए एजुकेशन के लिए, ये जीएसटी वगैरह। आपने सेस भी सुना होगा कि टैक्स के ऊपर एक और टैक्स लगता है, सेस। कहते हैं ये तो एजुकेशन सेस है, सुना होगा। आप पढ़ना, अगर जो है इकोनॉमी के सर आएंगे कि सेस वगैरह मैं भी इकोनॉमी के इसके ऊपर जाना नहीं चाहता, टैक्स के बारे में सर्च करोगे तो अकबर ने किसानों के, अभी भी कहा जाता है कि अकबर ने जो प्रणाली अपनाई थी मुगलों में किसी ने नहीं अपनाई, ना ब्रिटिशर अपना सके ना कोई किसान खुशहाल था अकबर के टाइम। आपसे क्वेश्चन पूछे रही कर वगैरह के बारे में पूछे तो आप इसका जवाब दे देना, और घबराना मत बिल्कुल भी कि भाई मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। अब आगे चलते हैं। हाँ, अब जैसे अकबर खत्म होते हैं, जैसे अकबर का देहांत होता है, तो अकबर के देहांत के बाद में हिंदुस्तान के बादशाह कौन बनते हैं? उनके बेटे जहांगीर, सलीम। सलीम क्या करते हैं, थोड़ा आराम पसंद आदमी था, किसानों से कोई ज्यादा, यहाँ पे मैंने किसान लगाया, किसान के ऊपर पूरा भार डाला। देखो किसान अपनी अंगुली से पूरा भार किसान पे क्या किया, पूरी जमीन पे, जैसे किसानों की जमीन पहले किसानों से डायरेक्ट संबंध किसका था? अकबर के था, साथ था। तो ये कौन सी व्यवस्था हो गई? आपसे कोई पूछे ये कौन सी व्यवस्था हो गई? रेतवाड़ी। मतलब आज भी देखो आप ब्रिटिशर में पढ़ेंगे, लॉर्ड कॉर्नवालिस लेके आते हैं स्थायी बंदोबस्त, उसके बाद में महलवाड़ी, रेतवाड़ी। तो रेतवाड़ी में क्या था? डायरेक्ट किसान से संबंध। तो अकबर की प्रणाली को आप रेतवाड़ी प्रणाली भी बोल सकते हो। कौन सी प्रणाली बोल सकते हो? रेतवाड़ी। रेतवाड़ी किसके टाइम थी? अकबर के टाइम। अब अकबर के बाद में उनके बेटे जहांगीर आते हैं। जहांगीर क्या करते हैं, एकदम कोई कोई मतलब नहीं उसको, एकदम अय्याश टाइप का टाइप का इंसान था वो। उसने क्या किया, उसके टाइम जागीरदार वापिस एक्टिव हो गए। डॉक्टर सक्सेना एक इतिहासकार, उन्होंने कहा कि जागीरदार इतने एक्टिव हो गए कि उसने राज्य की सत्तर परसेंट जमीन जागीरदारों ने अपने कब्जे में कर ली। जहांगीर से कितनी परसेंट जमीन? सत्तर परसेंट के आसपास जमीन। दूसरा, जहांगीर ने जो किसानों से जमीनें छीनी गई, जहांगीर ने किसानों की आवाज तक नहीं सुनी, जो डायरेक्ट संबंध था रेतवाड़ी वो खत्म हो चुका, सत्तर परसेंट जमीन चली गई। जहांगीर के बाद में आते हैं शाहजहां। शाहजहां के बारे में लोग कहते हैं कि बहुत ही नेक दिल इंसान, ताजमहल बनाया। अरे ताजमहल अपने बाप के पैसों से बनाया था क्या उसने? इन किसानों की कमाई से बनाया उस बंदे ने। क्या किया, अकबर लेता था तैतीस परसेंट, मतलब आपके खेत में किसान के दस बोरी पैदा हुई है तो अकबर तीन बोरी लेता और कोई कर वगैरह नहीं लेता। शाहजहां ने कितना क्या किया? आधा दे, कितना लिया? पचास परसेंट। दूसरा, पूरी की पूरी जमीनें, पूरी जमीनें ठेकेदारों को दे दी। मतलब जहांगीर ने जागीरदारों को दी, इसने ठेके पे उठा दी कि जो सबसे ऊंची बोली लगाएगा उसको मैं किसानों की जमीन दूंगा। किसानों से जमीना, जमीन का हक छीन लिया, वो था शाहजहां। तो मुझे नहीं लगता किसान पुत्र ज्यादा ताजमहल के आगे फोटो ना खिंचाया करो, फालतू जगह है वो, ठीक है, तुम्हारे माँ बापों की खून का पसीना का चूसा हुआ जगह है वो। आगे वैसे बनाया हुआ आर्किटेक्ट अच्छा है, मैं कुछ नहीं कह सकता इस पे। शाहजहां के बाद में कौन आते हैं? औरंगजेब। औरंगजेब आते हैं। औरंगजेब के बारे में कहते हैं, जैसे औरंगजेब ने साउथ इंडिया में गया, वहां पे अपनी कब्र खोद ली। साउथ इंडिया में कब जाता औरंगजेब? सोलह सौ बयासी में जाता है, अपने बेटे अकबर का पीछा करता करता, फिर वहीं पे लड़ता रहता है, लास्ट में खत्म हो जाता है सत्रह सौ सात में औरंगजेब। ठीक, औरंगजेब जैसी साउथ में वार करता है, लड़ाई करते हो तो पैसा चाहिए। औरंगजेब के पास पैसा कहां से आया? कोई व्यापार तो उसने कोई ज्यादा शुरू नहीं किया, बाहर के देशों में कोई वार भी नहीं किया लूट के लेके आ जाए। इसने क्या किया? किसानों को लूटा। अकबर ने कितना लगाया? एक तैतीस परसेंट कर, चलो ठीक है, वाजिब था। शाहजहां ने पचास परसेंट कर दिया। इसने कितने किया? इसने कर दिया छियासठ परसेंट, और कभी कभी अस्सी परसेंट तक, मतलब दस बोरी हुई है गेहूं तो दो बोरी किसान के पास छोड़ दिया, चाहे किसान मरे चाहे जिंदा रहे, इस बंदे को कोई फर्क नहीं। आपसे क्वेश्चन पूछे, देखो ये मेरी थोड़ी देसी लैंग्वेज है, ऐसा मत लिखना कोई भी, आप समझना मैं कहना क्या चाहता हूं, ठीक है। देखो मैंने लिखा औरंगजेब कितना परसेंट लेता था? पचास परसेंट से लगा के छियासठ परसेंट तक तो लगान लेता था, कभी कभी अस्सी परसेंट भी लेता, और पूरी जमीन किसानों से छीन के ठेकेदारों को, वही ठेकेदार आगे जाके जमींदार बने, वही जागीरदार बने, ठीक है। आगे चलते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछे तो आप इसका जवाब दोगे, मुझे लगता है कि आप जवाब देने में बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं करोगे। अब आगे, अब अकबर ने क्या किया था उसी टाइम, जो बीच में मैंने बताया, लेकिन अकबर ने क्या किया उसी टाइम अभी बताया वापिस। अकबर का टोडरमल लेके आए। अब टोडरमल ने क्या किया था? किसानों को क्या बनाया था? भूमि का मालिक बनाया था। जबकि औरंगजेब और शाहजहां ने क्या किया? जमीनें छीन ली। लगान एक बटा तीन परसेंट लेता था अकबर, और वो कितने ले रहे थे? पचास परसेंट, साठ परसेंट। दूसरा, रेतवाड़ी व्यवस्था आ गई, ये मैं बता चुका हूं। जमीनें को किस पे देने लगे थे? पट्टे पे देने लगे थे। धन्यवाद भाई, I am back, Puju Puju, okay, गजब लैंग्वेज है आपकी देसी, उमेश कुमार, धन्यवाद भाई आपको भी। देखो रेतवाड़ी व्यवस्था अकबर के टाइम, क्यों? किसानों से डायरेक्ट संबंध, तो रेतवाड़ी जमीन किसानों को, जैसे पट्टे, पट्टे का मतलब है रजिस्ट्री। आजकल लोग कहते हैं कि तेरा घर है कि हाँ ये मेरा घर है, ये मेरा खेत है, तो रजिस्ट्री दिखाओ। तो किसानों को क्या दी? रजिस्ट्री दी। दूसरा, पर, पर पूरे इंडिया को किसमें डिवाइड किया? किसानी पर, पर लगान के रूप में, दस्तूर में।
किसमें यूज किया? दस्तूर में। देखो दस्तूर को लोग ऐसे भी कहते हैं कि यार ये तो दस्तूर है, कोई भी अगर धार्मिक बढ़िया काम होता है अपने घर पे तो हम क्या कहते हैं, तो दस्तूर है हमारा। तो लेकिन उसका मतलब मत समझो दस्तूर, दस्तूर का मतलब है इंडिया को लगान के लिए अकबर ने डिवाइड दस्तूर में किया उनके लिए। देखो अब एक और प्रॉब्लम है, मैंने शब्द लिखा है गल्ला बख्शी और बटाई। क्या पूरे इंडिया में क्या लगान दह साला यूज की गई थी? नहीं की गई। खां खां के लिए यूज की गई? अब आपसे कोई पूछे कि खां खां के लिए यूज की गई, अब देखो पूरे इंडिया के लिए नहीं थी। क्या क्या नहीं थी? पूरे इंडिया के लिए ये पद्धति यूज नहीं की गई। खां खां के लिए यूज की गई। देखो एक ये नाम है गल्ला और बख्शी। गल्ला बख्शी का मतलब होता है, देखो आज भी चल रहा है, बहुत सारे लोग शहरों में आ गए जिनके पास सौ सौ पचास पचास बीघा जमीन है या फिर कोई सरकारी नौकरी लग गया बी ग्रेड की, तो वो क्या करते हैं, किसान पुत्र होते हैं, खेत में काम नहीं करते हैं, उन्हें आती है शर्म, तो वो क्या कहते हैं कि यार काका बाबा जो भी होते हैं उन्हें कहते हैं आप मेरी जमीन बादो, पचास परसेंट मेरा पचास परसेंट आप। तो इसे क्या कहते हैं, बंटाईदारी आज भी चलती है ना गाँव में कि हम लोग रईस बनने की कोशिश कर रहे हैं। अरे नौकरी कर ली तो क्या हो गया, काम करा करो, ठीक है। गल्ला बख्शी, गल्ला बख्शी का मतलब यह था कि इस प्रांत में, किसमें, सिंध में, कंधार में, काबुल में और कश्मीर में, इस प्रांत में क्या लागू किया, यह प्रांत बंटाई की। यहां पे दस्तूरी वाला सिस्टम ने कौन सी प्रणाली यूज थी, बंटाई। मतलब जितना किसान पैदा करेगा उतना आधा दे दो, चाहे दस बोरी पैदा करे चाहे हजार बोरी पैदा करे, वो अपने खेत पे, बोरी का मतलब चाहे हजार केजी पैदा करे चाहे हजार क्विंटल, कितना भी दो, आधा उनको देना है, वो बांट बांट दो उस चीज को। दूसरा अब एक आता है नसक, ये मैंने पहले बताया, नसक व कनकूत। नसक और कनकूत सात आठ साल के लिए मुगलों में आता है, लेकिन जब दह साला प्रणाली जो यूज की जाती है टोडरमल के टाइम पूरे हिंदुस्तान में, लेकिन बंग गुजरात इस एरिया में और बंगाल इस एरिया में। और कोई आपसे पूछे, देखो गुजरात और बंगाल का संबंध आप याद रखना कि ये वेस्ट और ये ईस्ट, दोनों के कोनों पे कौन सी पद्धति थी, नसक व कनकूत, जो मुगलों ने बीच में पूरे इंडिया पे लागू की थी, लेकिन टोडरमल ने पंद्रह सौ अस्सी में क्या किया, इसको खत्म कर दिया था। क्या किया था पंद्रह सौ अस्सी में, इसको खत्म कर दिया था। देखो जैसे मैंने अभी पीछे बताया था आपको, ठीक। अब आगे चलते हैं, आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो आप मुझे लगता है इसका जवाब पूरा आराम से दोगे। अब जैसे लगान जो देखो तीन लगान की पद्धति बताइए, दहसाला पद्धति, ठीक है। दहसाला के बाद से पहले कौन सी थी, कन कनकूत। अब देखो ये थी कनकूत। गल, गल्ला बख्शी में क्या था, मतलब पैसे में नहीं रहता था, अनाज लिया जाता था। इसमें क्या था, गल्ला बख्शी में क्या था, अनाज लिया जाता था, अनाज दे दो आधा।
ठीक है, नसक व कनकुत में भी क्या था? आधा अनाज दे दो या पैसे दे दो। लेकिन जो दस्तूरी था, दह दहशाला था, दहशाला में क्या है? दहशाला में पूरा का पूरा लगान किसमें दिया जाता था? सिक्कू में। किसमें लिया जाता था? सिक्कू में। आपसे क्वेश्चन पूछे मुगलों में, मुगल टाइम में, देखो ऑल इंडिया में बात करें तो दहशाला पद्धति थी, किसमें ली जाती थी? सिक्कों में लगान लिया। अब मैं सिक्के बोल रहा हूँ तो देखो UPPCS में इसी साल क्वेश्चन आया था एक सिक्के के ऊपर, कॉइन के ऊपर क्वेश्चन आया था। UPPSC भी क्या पूछ ले आपके साथ, ये मजाक कर दे कॉइन के बारे में पूछ ले, तो आपको सिक्कों के बारे में मुगलकालीन सिक्के देख दिखाता हूँ थोड़े कि मुगलों की सिक्के की प्रणाली कब से आई और कौन से आई। यह है बाबर, ठीक, मुगलों के बादशाह 1526 में हिंदुस्तान पे आते। देखो मैं आपको पता है लेकिन बार बार याद बोलते रहा करो। बाबर का पूरा नाम क्या था? मिर्जा जहीर। अब आपको याद नहीं रहेगा जहीर, जहीर खान क्रिकेटर है, इंडिया के फास्ट बॉलर थे जहीर खान, तो उनके नाम से मिर्जा जहीर, सानिया मिर्जा, मिर्जा जहीर उद्दीन मोहम्मद, ये क्या नाम था? बाबर का पूरा नाम। ये हिंदुस्तान के बादशाह बनते हैं, तो बादशाह बनते हैं तो ये ये बाबर का सिक्का था, ठीक है। मैं ये नेशनल म्यूजियम की वेबसाइट है, इंडियन आर्कोलॉजी साइट से, वहां से लिया गया ये पिक है। ये बाबर का सिक्का था उस टाइम का। किसका सिक्का है? बाबर का। किसमें? चांदी में, ठीक है। अब क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछेगा बाबर का सिक्का, ये नाम पूछते हैं कि जैसे मैंने आज बोला कि यार ये तो दस का सिक्का है, ये पांच का सिक्का है, ठीक है, ऐसे बोलते हैं ना हम नाम। तो सिक्का तो आज का नाम है, उस समय बाबर ने इन सिक्कों को क्या नाम दिया था? नाम दिया शाहरुख। अब कोई सोचेगा शाहरुख खान की बात कर रहा हूं, उसकी ना कर रहा। शाहरुख क्या था? बाबर का सिक्का। सिक्का मतलब बाबर जो ये कॉइन था, इसने बाबर ने इसको क्या नाम दिया? शाहरुख या बाबरी, ठीक। अब आपसे कोई पूछे कि शाहरुख और बाबरी किसने नाम दिया सिक्कों को? बाबर ने। जबकि सिक्के चलते कहां थे? ऑल इंडिया में नहीं, ये ज्यादातर सिक्के चलते थे काबुल और कंधार। अब जैसे मैंने यहाँ काबुल और कंधार बोला, तीन चार दिन सोचेंगे क्या है काबुल और कंधार। देखो उनकी मैपिंग आपको आनी जरूरी है, आप जब तक मैपिंग नहीं जानोगे कंधार और काबुल की। देखो ये मैप है इंडिया का, उसमें बाबर के टाइम में, ठीक। यहां पे देखो आज का अफगानिस्तान, ये रहा काबुल। और कंधार में क्या हुआ था पता है? इंडिया का प्लेन हाईजैक वगैरह क्या था, कंधार ले गए थे, याद पढ़ना होगा आपको उन्नीस सौ अट्ठानवे वगैरह। तो कंधार और काबुल, दूसरा काबुल ये सिंध रिवर के किस तरह पर आज ये पूरी पूरी मैपिंग देखोगे। तो क्या किया बाबर ने, दो सिक्के चलाए, कहां पे चलाए? कंधार में और काबुल में। क्या नाम थे? शाहरुख और बाबरी। पूछे शाहरुख क्या? अब इस सिक्के चांदी का सिक्का था, लेकिन ये गोल सही तरीके से गोल नहीं था। इसका वेट कितना था? चार ग्राम का ये सिक्का था। कितने ग्राम का था?
चार ग्राम का। हम किसी को धमकी देते हैं यार तो दो ग्राम का आदमी उठा के फेंक दूंगा, उसे याद रखना ये चार ग्राम का सिक्का था चांदी का। किसने शुरू किया? बाबर ने। अब इसका व्यास कितना था? बाईस से तेईस। अब व्यास तो जानते हो ना, देखो वर्त है, आदि हो गई त्रिज्या, पूरा हो गया व्यास, ठीक है। तो क्या था व्यास इसका? बाईस से तेईस। अब यहाँ पे मैंने एक चीज दी है डाइस एक्सिस। डाइस एक्सिस यहाँ से मैंने लिखा है एट क्लॉक। डाइस एक्सिस और एट क्लॉक क्या है? देखो एक नॉर्मल चीज दिखाऊं आपको मैं। डाइस एक्सिस और इसके ऊपर यह है कि सिक्का, जैसे आपने देखे होंगे सिक्के सीधे लिखे जाते हैं, लेकिन बाबर के सिक्के का डाइस एक्सिस क्या था? देखो ये ये सिक्का सीधा है, ठीक है, तो आप इसको घड़ी की तरह यूज कर सकते हो। यहाँ पे बारह बजी, कितनी बजी? बारह, यहाँ पे छह, सिक्का सीधा है। अब ये सिक्का तिरछा हो गया ना, तो इसका क्लॉक कौन सा हो जाएगा? तीन का झुकाव तीन। देखो ये घड़ी है, अगर कोई सिक्का ऐसे झुक रहा है तो तीन, ये ये सिक्का कैसे झुक रहा है तो इसका क्या होगा? पांच, ठीक। तो डाइस एक्सिस क्या था? मुगलों के सिक्कों का कितनों सारों का, अधिकतर सिक्कों का, किसी का बाबर के सिक्के का आठ था, हुमायूं का तीन था, अकबर का तीन था। ये ये देखो ये सिक्का सीधा है एकदम, बारह वाला क्लॉक है इसमें, और इसमें कौन सा क्लॉक है? तीन वाला क्लॉक है। एग्जाम क्वेश्चन पूछे आपको, मुगलकालीन सिक्के डाइस एक्सिस में थे, एट ओ क्लॉक में थे, तीन ओ क्लॉक में थे, तो आप इसका जवाब दोगे बिल्कुल बिना फालतू, कोई भी डरना उरना नहीं है। तो ये बाबर ने सिक्के चालू किए। अब दूसरा, बाबर ने सिक्के तो चालू किए, लेकिन बाबर ने जो पुरानी परंपरा जो शेर अदर वगैरह थे, लोधी वंश वगैरह की जो थे सिक्के प्रणाली, वो ही रखी। दूसरा, बाबर ने सिक्कों पे क्या लिखवाया? देखो क्वेश्चन पूछे UPSC UPPCS, बाबर ने फर्स्ट साइड, मान लो ये सिक्के का पहला साइड है, इस फर्स्ट साइड के ऊपर तो खलीफाओं के नाम लिखवाए, ठीक, पीछे के साइड अपना नाम लिखवाया और कलमा लिखवाई। आगे की तरफ कलमा और खलीफाओं के नाम और पीछे की तरफ अपना नाम और अपनी उपाधि लिखवाई। इसके अलावा बाबर ने कुछ नहीं, जैसे पहले पे क्या लिखा है? कलमा और खलीफा का नाम, आगे की फ्रंट की साइड, और बैक की साइड अपना नाम। ये बाबर के सिक्के की क्वालिटी मुगल कालीन, आपको कोई पूछे कि सिक्कों के बारे में बताइए मुगल कालीन, तो आप उसके बारे में बताओगे। अब हुमायूं ने भी कोई ज्यादा बदलाव नहीं किया अपने सिक्कों में, तो सिक्कों में बदलाव किसने किया? सिक्कों में बदलाव करने वाला था अकबर। अकबर थोड़ा इनोवेटिव टाइप का आदमी था। कोई क्वेश्चन पूछे कि अकबर, अकबर ने सबसे पहले आते कहा कि टकसाल खोलो, फैक्ट्री खोलो सिक्के बनाने की हिंदुस्तान में। तो पूछे सिक्के बनाने की फैक्ट्री मुगलों ने सबसे पहले किसने शुरू की? तो बाबर, अकबर। दूसरा, अकबर ने कहा कि सिक्कों का नाप तोल एकदम फिक्स, मेजरमेंट फिक्स रहना चाहिए। दूसरा, उनकी गोलाई भी होनी चाहिए सही। ये देखो सिक्के बाबर के, अकबर के सिक्के हैं ये। दूसरा, अब अकबर ने क्या किया, खलीफाओं के नाम वगैरह लिखे। देखो मैंने पहले ही बताया था वीडियो में कि खलीफाओं को वैसे ये मानते तो थे नहीं मुगल वगैरह, बाबर ने डायरेक्ट मना कर दिया, मैं खलीफा से परमिशन भी नहीं, लेकिन लिखवाया।
अकबर ने कुरान की आयत लिखवाई आगे की तरफ, क्या क्या लिखवाया? सिर्फ कुरान की आयत लिखवाई और पीछे की तरफ अपना नाम वगैरह, और सिक्कों पे कुछ नहीं लिखवाया। सिक्के एकदम गोल आकार आकृति के। दूसरा, क्या सिक्कों पे क्या बाबर ने अपनी फोटो लगवाई? बिल्कुल नहीं लगवाई। कोई पूछे, बिल्कुल नहीं लगवाई। केवल आगे कुरान की आयत, पीछे खुद का नाम या जो टकसाल जो फैक्ट्री पैदा करती थी सिक्का उसका नाम, और जिस साल में ये पैदा हो जाए। सपोज अगर हम देखते हैं कि ये दस का सिक्का है, बीस का सिक्का, जैसे आजकल दो रुपए का नीचे आता है, उन्नीस सौ छियानवे का है, दो हजार का है, वैसे यहाँ पे नीचे साइड में नाम लिखवाया सिक्के के। आपसे पूछे इनका छोटी छोटी चीजें हैं। दूसरा, ग्राम वेट फिक्स था बाबर के सिक्के का, कितना? ग्यारह ग्राम का था, डायमीटर फिक्स था। क्लोक क्या थी? तीन की क्लोक में घूमे हुआ था ये सिक्का। किसका? बाब अकबर का। मैं बाबर ले रहा हूं बार बार नाम, थोड़े टंग मेरी घूम रही है भाई, और मेरा उच्चारण भी थोड़ा बहुत उल्टा फुल्टा रहा, भावना शब्दों को समझ के भावनाएं समझो, ठीक है। आगे इसने क्या लगवाया था? टकसाल। अब आपसे कोई पूछ ले कि टकसाल क्या है, मैंने नाम बोल दिया टकसाल का। टकसाल ये था, देखो सिक्के कैसे बनाते थे, ऐसी मुहर होती थी। मुहर मतलब एक जो मुहर वगैरह आजकल जाते हैं कि मुहर लगा दो अपनी, तो ऐसा एक लोहे का होता था, एकदम मजबूत लोहा था, उसके ऊपर जिस धातु का सिक्का बनाना था उसका नाप रखा होता, उस सिक्के को ऐसे रख दो, ये नीचे पड़े ना ऐसे, उनको रखा जाता था, ऐसे रख के ऊपर से एक मुहर इन दोनों के बीच में दबाया जाता, आगे का और पीछे का सिक्का बन जाता, ठीक है। अब जो इस पद का ख्याल रखता था उसे क्या बोलते थे? अकबर ने ख्वाजा अब्दुल रसद को, रस रसमद को इसका विभाग का प्रधान बनाया। क्वेश्चन पूछे टकसाल विभाग का बनाया, ऐसी होती थी टकसाल, इसमें सिक्के बनते थे। आप इसका जवाब दो दोगे टकसाल का। अब आगे आगे अब यहां पे एक शब्द आ रहा है रुपया। वैसे मैंने रुपया नाम लिया, देखो मुगल यूज करते थे कॉइन के रूप में रुपया। अब ये रुपया क्या होता है? क्या रुपया आज का? नहीं, चांदी के सिक्के को रुपया बोला जाता था। किसके सिक्के को? चांदी के सिक्के को, और जिसका वेट 11 ग्राम से ज्यादा और 13 ग्राम के बीच में हो उसे क्या बोला जाता था? रुपया। तो हिंदुस्तान में रुपया किसने शुरू किया? अकबर ने? नहीं, शेरशाह सूरी ने। तो हिंदुस्तान में रुपया किसने शुरू किया? शेरशाह सूरी ने। और उर्दू में रुपया को क्या बोला जाता था? इस चांदी के सिक्के को जफर ए कुरीन, क्या बोला जाता था? जफर। आपको पूछे जफर। दूसरा, ये रुपया है चांदी का, ठीक है, कोई पूछे तो आप इसका बता सकते हैं छह डिग्री के, छह डिग्री क्लॉक के अंदर ये है। अब आगे बाबर ने कहा कि चांदी का सिक्का है, लेकिन आम जन के लिए भी सिक्के होने चाहिए ना।
तो बाबर के टाइम के बाद में अकबर ने या मुगलों के टाइम, आप दोनों का नाम ले सकते हो, सबसे ज्यादा इसके साथ अकबर का नाम जुड़ा हुआ है। कहते हैं दाम दे, हम कहते हैं दाम कैसे कि भाई ये क्या, एक गाना है कोई हरियाणा में कि बापू फोर फॉर्चुनर वगैरह चाचा वगैरह बैठने नहीं देता कि लाडी गाड़ी के दाम लागे, ठीक है। तो दाम क्या होता है? दाम एक अकबर का सिक्का था, अकबर ने शुरू किया था और वो सिक्का तांबे का था, तो दाम ज्यादा महंगा नहीं होता, दाम सस्ता ही होता है, तांबे का सिक्का था, ठीक है, कोई सोना चांदी का नहीं था, ये था अकबर ने शुरू किया था दाम, ये सिक्का है दाम। कोई पूछे दाम क्या, अकबर के द्वारा शुरू किया गया तांबे का सिक्का। अब इसकी कीमत क्या थी? आप 40 चांदी के तांबे के सिक्के दो और एक रुपया लो। एक रुपये का मतलब, सॉरी, आप 40 तांबे के सिक्के दो और एक रुपया लो, एक रुपये का मतलब एक चांदी का सिक्का लो, समझ गए, एक चांदी का सिक्का लो। अब ये सिक्का थोड़ा बड़ा था, इसी इतनी साइज में, क्या डायमीटर है इसका? 10 से 13। डायमीटर कितना था? 10 से 13। अब एक और तांबे का सिक्का चलाया जिसका डायमीटर था 5, इसको बोला जाता था जित्तल। अरे पतला भी होता था, मोटा पतला, क्या बोल जित्तल। आपको पूछे जित्तल क्या है? मुगल काल में शुरू किया गया तांबे का सिक्का जित्तल। दाम से छोटा क्या होता था? जित्तल। जैसे आजकल हम बोलते हैं पैसे, पैसा देखो होगा 25 का पैसा छोटा सा होता है। आजकल एक रुपया देखो आप, उसकी साइज छोटी कर दी है, 2 रुपए की थोड़ी बड़ी कर दी है, 5 रुपया की साइज 2 रुपए की साइज जैसा है लेकिन मोटा होता है थोड़ा, ठीक है। उसी तरह जित्तल क्या था? दाम से पतला। अब 25 जित्तल लेके आप क्या ले सकते हो? एक दाम, ठीक है। अब मैं आपको छोटा सा क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूं कि 40 दाम देके आप एक रुपया ले सकते हो, तो हमें कितने जित्तल देने होंगे एक रुपए के लिए? ऐसे क्वेश्चन करते हैं ना आपसे एसएससी वगैरह या UPPSC के सी सेट में मैथ वगैरह। वैसे मेरी मैथ तो कमजोर है और मुझे लगता है तुम सबकी सही है मैथ, तो आप आप जवाब देना आपस में खुद को, ठीक है। आगे चलते हैं। अकबर ने, अब देखो अकबर अब होता है कि ये तो हो गए आम आदमियों के लिए दाम वगैरह सिक्के वगैरह। आज भी 2000 का नोट किसी के पास खुला मिलता है? एक मजदूर के पास 2000 का क्या काम, जिसकी मंथली सैलरी 3000, वो 2000 तो बहुत मुश्किल है। और बड़े आदमियों के लिए 2-2 हजार रुपए चाहिए। अब हमारे जैसे आदमी 50-60 रुपए में काम चला लेते हैं। तो अकबर के टाइम में भी राजा महाराजों बड़े आदमी थे दरबार में, उनके लिए एक सिक्का चलाया उसने, मुहर। क्या चलाया था? मुहर। ये सोने का सिक्का किसका था? अब आपसे UPPSC पूछे कि मुहर क्या है, अकबर का मुहर क्या था? चांदी का था, सोने का था, तांबे का था, तो किसका था?
सोने का। और इसकी साइज ये होती थी गोलाई। अब एक मुहर की कीमत क्या? नौ चांदी के सिक्के दो और एक मुहर ले जाओ, मतलब नौ रुपया एक मुहर। अब इसकी प्राइस किसने बताई? मैंने यहां लिखा आईने अकबरी। देखो पिछले वीडियो में मैंने अकबरनामा की फोटो भी दिखाई है कि अबुल फजल कैसे अकबर को ऐसे अपनी अक, अकबरनामा ऐसे देती है, पिक दिखाई थी ना, आप नेट पे सर्च करना अकबरनामा किसने लिखी, अबुल फजल ने। अब ये अबुल फजल कौन है? अबुल फजल अकबर के दरबार में पंद्रह सौ अस्सी से सोलह सौ दो तक क्या रहता है? वजीर, मतलब प्रधानमंत्री, वकील, मुआतलिक बताया था मैंने। ये अबुल फजल ने ही अकबर आईने अकबरी लिखी। आईने अकबरी का मतलब अकबरनामा का तीसरा पार्ट है, उसकी तीसरी यूनिट को आईने अकबरी बोला गया है। उसी आईने अकबरी में मुहर का दाम बताया है कितना? नौ रुपये। ठीक, अब आगे चलते हैं। देखो अब अकबर ने कहा कि चलो अब राजा महाराज से डील करने के लिए कौन सा सिक्का चला है उसके साहब। अब आपसे पूछे ससब क्या है? ससब ये था। और ससब की कितने तोले का था ससब? आपसे कोई पूछे ससब कितने तोले का था, तो आप इसका जवाब देना कि ससब तोले का था सौ तोले का। अब आपसे पूछे सौ तोले कितने, एक सौ एक तोले का। कितने तोले का था? एक सौ एक तोले का। अब तोला, अब तोला क्या होता है? देखो एक तोले में कितने ग्राम होते हैं? ग्यारह ग्राम के आसपास होते हैं। वैसे मैं सुनार नहीं हूं, मुझे फिक्स पता नहीं है। अब एक और सिक्का चलाया वो था इलाही। ये सबसे ज्यादा फेमस हुआ अकबर का। क्या? इलाही सिक्का। ये किसका था? ये भी सोने का था। तो ये अकबर के सोने पूरे हो गए, सोने के सिक्के वगैरह। अब बात करते हैं हम आगे। एक अकबर का सिक्का हो, एक और आएगा सिक्का अकबर का, वो है जालीनुमा सिक्का। अब देखो जो चांदी का सिक्का होता था उसे रुपया बोलते थे, जो गोल सिक्का होता उसे रुपया, जबकि जो चौकोर सिक्का होता था चांदी का उसे क्या बोलते थे? जलाली। क्या बोलते थे? जलाली। क्वेश्चन पूछे तो आप इसका जवाब दे देना, वेट उतना ही ग्यारह ग्राम के आसपास इसका वेट होता था। जलाली क्या था? अकबर के द्वारा शुरू किया गया चांदी का सिक्का। ठीक, ये आपसे UPPSC वगैरह UPSC वगैरह ऐसी मजाक कर देते हैं सिक्कों के ऊपर। ठीक है, अब जहांगीर आता है कि जहांगीर के टाइम सिक्के कैसे थे। तो वो जहांगीर थोड़ा कोई भी इस्लाम के रूल वगैरह नहीं मानता था, वो सिर्फ दारूबाज आदमी था एक नंबर का। ठीक है, अब दारूबाज क्यों बोल रहा है मैंने? उसके सिक्के के ऊपर, ये सिक्का है जहांगीर का, उस सिक्के में दिखाया गया जहांगीर बैठा है सिंहासन पे, हाथ में दारू ले रखी है। अरे भाई कौन आदमी दारू का लेके अपनी फोटो बनाया गया है? और इसने सिक्के चालू किए थे किसके? सोने के। उस पर क्या लिखा गया? खुद की आकृति। ऐसा मुस्लिम बादशाह, पहला बादशाह, मुगल बादशाह जिसने सोने सिक्के के बेक में अपनी फोटो लगवाई। अकबर ने नहीं लगवाई थी, जहांगीर ने लगवाई है। अब आपसे पूछे कि जहांगीर का पूरा नाम क्या? सलीम का कहानी सुनी होगी, मोहम्मद नूरुद्दीन सलीम। और कब तक बादशाह रहते हैं? सोलह सौ पांच में अकबर की मृत्यु के बाद में 1627 तक रहते हैं, फिर शाहजहां बन जाते हैं, ठीक है। दूसरा, इन्होंने एक और सिक्का चलवाया सोने का, उसके ऊपर किसकी आकृति है? बेल की। बेल की भी आकृति लगवाई सोने के सिक्के। दूसरा, इस इन्होंने एक और लगवाया कि सामने अपनी आकृति नूरजहां का नाम भी नीचे। नूरजहां कौन है? जहांगीर की वाइफ थी। सर ने आप वीडियो आगे करेंगे तब बताएंगे, नूरजहां के ऊपर वीडियो लाएंगे। दूसरा, इसने तीन सिक्के और निकाले। देखो ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि ये जो राशियों के सिक्के हैं क्या निकाले? वृषभ सिंह के, ये शेर का सिक्का, मतलब सिंह राशि वालों के लिए चांदी का सिक्का किसने निकाला? चांदी का सिक्का सिंह राशि का किसने निकाला? औरंगजेब, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। तो जहांगीर। आपको पूछे कर्क राशि जहांगीर, मिथुन राशि जहांगीर, वृषभ राशि जहांगीर, ये सिक्के निकाले थे, चांदी के सिक्के थे, ये रुपया इनको नाम दिया गया था इनको, ठीक है। निसार भी एक सिक्का था, किसका? जहांगीर का। थोड़ा वो बड़ा टाइप का था, थोड़ा मस्त चमक थी उसमें निसार में। निसार सबसे ज्यादा फेमस सिक्का हुआ था, वो था जहांगीर का। अब ठीक आगे चलते हैं। जहांगीर के बाद में सिक्कों में नाम आता है शाहजहां का। शाहजहां ने तो जो अकबर ने सिक्के चलाए तो उन्हीं को चलाया, उन्हीं का माप पैमाना वही रखा, लेकिन एक नया सिक्का यूज किया। देखो जैसे हम देखते हैं कि दो रुपया और दस रुपए के बीच में एक सिक्का आता है पांच का, उसी तरह दाम, दाम कौन था? दाम में था तांबे का सिक्का, रुपया में कौन? चांदी का सिक्का। इन दोनों के बीच में एक सिक्का शुरू किया आना। कहते हैं यार तुम तो यार दो आने के आदमी हो, ये डायलॉग सुने होंगे यार, दो आने के आदमी चुप हो जा, ऐसे डायलॉग है, बोलते हैं नॉर्मली अगर गुस्सा यार दो आने का आदमी है तू चुप हो जा, दो कौड़ी का, दो आने का। तो दो आने का मतलब है ये था आना। अब आपको कोई बोले दो आने का तो ये आना, तो मतलब ये दाम मतलब तांबे के सिक्के से महंगा था और चांदी के सिक्के से सस्ता था। ये किसने शुरू किया? क्वेश्चन पूछे शाहजहां ने। शाहजहां का नाम सबको पता है, खुरम, खुरम के नाम से ज्यादा फेमस हुआ। पूरा पूछे शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम, और सिंहासन भी पता है अट्ठावन में जहांगीर हड़प लेता है। ठीक, ये सिक्कों पे बात कर रहे देखो UPPSC, UPSC कोई भी एग्जाम हो, पीसीएस आपसे पूछे कि आना किसने शुरू किया, आना किसने शुरू किया? जहांगीर, शाहजहां ने। आना क्या दाम और रुपए के बीच का सिक्का। ठीक, अब आगे बात करते हैं भाइयों, इस पे आगे बढ़ते हैं। देखो थोड़ा बोर्ड आज मेरे कंट्रोल थोड़ा बाहर हो रहा है, ठीक है। आगे जहांगीर, शाहजहां के बाद में हिंदुस्तान के बादशाह कौन बनते हैं? सब जान के होंगे, औरंगजेब, जिंदा पीर। ठीक है, औरंगजेब जैसे हिंदुस्तान के बादशाह बनते हैं, इन्होंने क्या किया औरंगजेब ने, जितने भी सिक्के थे, सिक्कों पर जो कलमा लिखा जाता था, कलमा लिखवाना बंद, कोई आकृति उकृति सब बंद। ठीक है, इसने सिर्फ एक ही चीज लिखवाई, वो एक मीर अब्दुल बाकी साहब द्वारा एक रचित एक पद था, उसको लिखवाया, और सिक्कों में कोई ज्यादा डिफरेंस चेंज नहीं किया और बाकियों को चलने दिया। तो ये मुगलकालीन सिक्के आपके यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। इसके आगे बाद में हम चलते हैं, देखो आगे। ठीक, अब सिक्कों के साथ साथ एक ही और चीज है कि आपसे कोई पूछे तो देखो फैक्ट्री वगैरह लगी जाती। इरफान, डॉक्टर इरफान हबीब history के सबसे बेहतरीन प्रोफेसर थे, ठीक है, गुजरात से थे। इरफान हबीब ने अपनी बुक में लिखा, क्या लिखा कि सोने की कितनी, सोने के तांबे के लिए कितना था टकसाल चार, चांदी के लिए चौदह, तांबे के लिए बयालीस। तो आपसे एग्जाम में ये तो पूछेंगे नहीं, एग्जाम में क्या पूछेंगे कि जहां औरंगजेब के समय सबसे ज्यादा टकसालें थी, हाँ अकबर ने शुरू की, सबसे ज्यादा टकसालें किसके टाइम में थी? औरंगजेब के टाइम, ठीक। अब आजकल अगर कोई खुद आदमी अगर घर पे प्रिंटिंग प्रेस लगा के पैसे उसे छापते तो ब्लैक मार्केटिंग या गैर कानूनी है ना वो, है। लेकिन अकबर के टाइम छाप सकते थे, छाप सकते थे। आप टकसाल जाइए, टकसाल में जाइए, जिस धातु का बना, सपोज रुपया बनवाना है तो ग्यारह ग्राम चांदी ले जाइए, टकसाल आपको वो छाप के चांदी का सिक्का दे देगी एक रुपया, और उसका छह परसेंट आपसे फीस फीस लेगी, जितनी उसकी कीमत है उसका छह परसेंट फीस ले लेगी। और इरफान हबीब ये दूसरा, इरफान हबीब ने कहा कि पूरे हिंदुस्तान में जिसे टकसाल केंद्रीय विषय था, आज आप देखोगे हिंदुस्तान में ये रुपया किसका सब्जेक्ट है, स्टेट का है, केंद्र का है, कंकरेंट लिस्ट का है, सम समवर्ती सूची का किसका है। अब इरफान हबीब ने कहा कि मुगल काल में पूरे हिंदुस्तान में था सिक्के का, लेकिन सबसे ज्यादा अगर सिक्कों की बात की जाए, सारों का पैमाना एक, मापचोक है, कभी भी बदला नहीं। आगे चलते हैं अपनी क्लास में, देखो इरफान हबीब की बात। अब आते हैं नाप और तोल की बात। मैं नाप और तोल पे बता चुका हूं कि नाप तोल के लिए देखो जहांगीर ने क्या किया, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जहांगीरी, ठीक है, जहांगीरी मण, अकबरी मण, यह क्या था? देखो तोलने के लिए मण का यूज होता था। एक मण में कितने शेर होते हैं? चालीस शेर। चालीस शेर का मतलब मैं शेर जंगल वाले की बात नहीं कर रहा हूं, चालीस शेर का मतलब चालीस किलो, चालीस के जी। अब पूरे हिंदुस्तान में जब अकबर आता, पूरे हिंदुस्तान में नाप तोल की जो प्रणाली थी अलग अलग थी, तो अकबर ने फिक्स पैमाना बनाया, उसको बोलते हैं अकबरी मण। अकबर ने कहा कि एक शेर में कितने दाम होंगे? तीस दाम होंगे। तो इसका मतलब एक मण में कितने पौंड हो जाएंगे? इसने कहा कि एक मण में पचपन पौंड आएंगे। अब पचपन पौंड होते हैं, मैं कहता हूं एक पौंड में कितने ग्राम होते हैं? एक पौंड में सब चार सौ पचास के आसपास ग्राम होते हैं। तो अब पचपन पौंड में कितने किलो है? पच्चीस किलो। तो अकबरी मण में कितने किलो होंगे? पच्चीस किलो। उसी तरफ जब जहांगीर आया तो जहांगीर ने भी अपना मण बढ़ा दिया, कहा कि नहीं भाई पापा जी से तो ज्यादा बड़ा करूंगा मैं कुछ काम। उन्होंने अपने मण में कितनी कर दी? छियासठ पौंड। आपके पूछे अकबरी मण ज्यादा बड़ा है जहांगीरी, तो जहांगीरी। लास्ट में शाहजहां ने भी क्या किया, तैतीस किलो कर दिया एक मण में। जबकि आजकल गांव में एक मण में कितना, चालीस किलो के आसपास मानते हो। तो नाप तोल की प्रणाली भी मुगल बादशाहों के टाइम आप देखोगे कितनी थी और कितनी नहीं थी। ठीक, अब आगे चलते हैं आगे। अब देखो गज सिकंदरी बारह, गज जो सिकंदरी है उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि गज सिकंदरी क्या है। नाप तोल के ये देखो अंगुल, कितने अंगुल है, अंगुल के बारे में बता चुका हूं ना कि अंगुल क्या होता है, ठीक है। अब इसी के साथ गज सिकंदरी का बता चुका हूं पिछले को। गज सिकंदरी का मतलब था उनचालीस अंगुल होगा, ऐसे जमीन आपको उनचालीस अंगुल, वो गज सिकंदरी। अकबर ने इसको बंद किया, क्या लेके आए आप क्लास में कंटिन्यू तो कमेंट करो, क्या लेके आए? इलाही गज। क्या लेके आए? इलाही गज। इलाही गज में क्या होंगे? इक्यावन फोर्टी वन अंगुल। ये सिकंदर लोदी है, इब्राहिम लोदी के फादर, ठीक है। अब आगे चलते हैं सिकंदर लोग। अब आते हैं मनसबदारी व्यवस्था। देखो मुगलों के टाइम में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन कि मनसबदार क्या है, मनसबदारी व्यवस्था क्या है। ये पूछा जाता है ना आपसे कि मनसबदारी क्या है। अधिकतर हम सुनते हैं मनसब, भाई मनसब मिल गया इसको। मनसब का मतलब है रैंक। देखो आप कभी भी आओगे आर्मी में, आप देखते हो ये सूबेदार है, ठीक है, सूबेदार के ऊपर, ठीक। अब आप लास्ट देख सपोज करो कि सूबेदार के नीचे कितने सैनिक होते हैं, दस सैनिक होते हैं। उसी तरह मनसबदारी एक पद था, जैसे आज अगर मेजर जनरल की बात करें, मेजर जनरल के आसपास सब बीस हजार के आसपास सिपाही रहते हैं। उसी तरह मनसबदारों का मतलब क्या, उनके नीचे कितने सिपाही, ये पद रैंक थी। ये मनसबदार अकबर लेके कहां से आया था? अकबर ये मनसबदारी लेके आया था चंगेज खां से। अब मैंने चंगेज खां नाम लिया तो आप क्या सोचोगे, चंगेज खां? अरे हमें UPPSC अपने एग्जाम की चंगेज खां का नाम आते दिमाग में आना चाहिए मंगोल। मंगोल नाम आया था, नाम आना चाहिए मंगोल कहां से थे? मंगोलिया से। मैप देखो आप, अब मंगोलिया कहां है? मैप में देखा चाइना के ऊपर कौन है? मंगोलिया। ये चाइना, चाइना के ऊपर कौन? मंगोल, मंगोलिया देश है ना। और मंगोलिया की कैपिटल क्या है? उलान बटर। क्या है? उलान बटर। चलो इतना बता दिया, आगे मैपिंग में दिमाग में सोचो, UPPSC ने क्वेश्चन कर लिया आपसे कि मंगोलिया आपको पता, ठीक है भाई मंगोलिया देश तुझे पता है, उलान बटर उसकी कैपिटल है। मंगोलिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए, उनको घोड़ा भी मिला था, उसका नाम पता करो आज, ठीक। अब मंगोलिया में क्या देखो, मंगोलिया में यहाँ पे एक डेजर्ट है, जैसे राजस्थान को बोला जाता है थार का मरुस्थल, तो यहाँ के डेजर्ट को बोला जाता है गोबी मरुस्थल। मैं गोभी खाने वाले की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक, गोबी मरुस्थल इनका नाम है। अब जैसे अपने हिमालय पर्वत है, वैसे यहाँ पे एक पर्वत है, उसका नाम है अल्ताई पर्वत। क्या नाम है? अल्ताई पर्वत। क्वेश्चन पूछे चाइना के ऊपर कौन? मंगोलिया। मंगोलिया के ऊपर कौन? रशिया। अब जैसे ही मंगोलिया के जस्ट ऊपर जाओगे ना, एक झील है बालकस लेक। आपसे कोई पूछे बालकस लेक कहां पे? मंगोलिया के ऊपर, रशिया के अंदर, साइबर। इस बालकस झील से, सॉरी बेकाल झील, सॉरी सॉरी भाई मैं शब्द वापस ले रहा हूं, बेकाल झील। देखो बालकस झील है यहाँ पे। अब ये कौन सा सेंट्रल एशिया का कौन सा देश है जिसमें बालकस झील है, कैस्पियन सागर, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, देखोगे बाल्क, ये कौन सी झील है? बेकाल झील। बेकाल झील से दो नदी निकलती है। देखो आप थोड़ा बताओ, ये है लेना, ठीक, लेना के साथ में इधर निकलती है एक अंगारा, जो येनसी नदी की सहायक नदी यहां आके गिरती है ओब की खाड़ी में। अरे अब ओब की खाड़ी क्यों कहते हैं? कि अल्ताई पर्वत से, यहां पे अल्ताई पर्वत बताया मैंने, देखो यहां पे एक पर्वतमाला अल्ताई, इसी से एक नदी निकलती है ओब, तो इसको क्या बोलते हैं? ओब। ठीक, आप ये मैपिंग देखोगे, चंगेज खां बारह सौ सैंतालीस में किस पे आक्रमण किया, चंगेज खां क्या था, इसका वीडियो से हमें बाद में बात करेंगे। ठीक, अब आगे अपने टॉपिक पे आते हैं। अब अकबर ने क्या किया, मनसबदारी। तो ये मनसबदारी कहां से लाता है अकबर? ये मनसबदारी एक मनसब का पद है, किससे लेता है? चंगेज खां से उधार। मतलब चंगेज खां की जो प्रणाली थी उसी को अपने अपनाता। अब चंगेज खां कहां से लाया? चंगेज खां ने को, कोई उस पद्धति का आविष्कार किया था? नहीं। खलीफा अब्बा रशीद, अब्बा शहीद, खलीफा पद के बारे में बात करेंगे, खलीफा पे वीडियो लाएंगे। खलीफा मतलब सारे मुसलमानों के धार्मिक गुरु। पहले खलीफा का किन पे अधिकार था? मक्का वालों का, फिर ईरान में गया, लास्ट में तुर्की में रहा। खलीफात आंदोलन भी हुआ हिंदुस्तान में, हमने पढ़ा है। ठीक, अब ये दशमलव आधार पे पद्धति पे डिवाइड की हुई प्रणाली को क्या करते हैं? मनसबदारी। UPPSC क्वेश्चन करे, बाबर कहां से, अकबर कहां से लाया लाया ये प्रणाली? चंगेज खां से। अकबर ने कब चालू की? क्या बादशाह बनते चालू की? नहीं, बादशाह बनने के ग्यारहवें वर्ष में। तो पंद्रह सौ छप्पन में बना, तो ग्यारहवें वर्ष का मतलब है पंद्रह सौ सड़सठ के आसपास। क्या की थी? मनसबदारी पद्धति। अब मनसबदार में क्या होता है, देखो आगे चलते हैं। मनसबदार में यह था कि जिसको छोटी संख्या उसको छोटा मनसब। जैसे सूबेदार होता है, सूबेदार की सैलरी कितनी होती है? हौलदार हो गया, सूबेदार हो गया, नायब सूबेदार हो गए, लेफ्टिनेंट हो गए, मेजर हो गए, कैप्टन आर्मी में है, उनके भत्ते वगैरह अलग अलग होते हैं। उसी तरह मनसबदार में भी यही था पद, मतलब मैं बोलता हूँ आर्मी के पद है, उसी तरह मनसबदारी भी एक पद है। ठीक है, तो इनकी सैलरी क्या थी? छोटी संख्या छोटा अधिकारी। जिस मनसब को मतलब पांच सौ मनसब है, सूबेदार के पास बीस पंद्रह सैनिक रहते हैं, मेजर के पास सौ दो सौ हजार सैनिक रहते हैं, लेफ्टिनेंट आगे जाते हैं, अगर कर्नल वगैरह जाते हैं, आगे बनते जाते हैं कर्नल, उनके पास मेजर जनरल दस हजार। जितना बड़ा अधिकारी उतने बड़ी पेमेंट। उसी यही मनसबदारियों में था, वेतन और भत्तों की बात करें। ठीक, अब इसने क्या किया मनसबदार में कि जैसे आज कैबिनेट मिनिस्टर वगैरह भी होते हैं, कि जितने भी शहजादे थे, इसने मनसबदारी शुरू की। दस, दस पद का मनसबदार, ये बंदा दस पदों का मनसबदार, मतलब दस सैनिक रख सकता है। पांच हजार ही मनसबदारी। तो इसने कहा कि जिसके पास पांच हजार सैनिक रह सकते हैं, या पांच हजार मनसबदार का हक है, जिसकी सैलरी अच्छी होगी। ठीक, अब अकबर ने मनसबदारी पदों की संख्या रखी थी दस हजार तक, कि दस हजार मनसबदारी पद का आदमी है, मतलब दस हजार पद का मतलब वो कैबिनेट मिनिस्टर है। तो पांच हजार से जितने भी नीचे के मनसब होते थे सब सारे के सारे अधिकारियों को दिए जाते थे। पांच हजार से दस हजार का जो भी मनसब का पद होता था वो केवल अपने शहजादों को, अपने युवराजों को दिया जाता है। आज भी हिंदुस्तान में बहुत सारी पार्टियां हैं, उन पार्टियों में आ, बहुत सारे लोग प्रेसिडेंट बन जाते हैं, क्यों? अधि युवराज होते हैं वो। तो ये मनसबदारी समझोगे आप। अब शाहजहां ने और जहांगीर ने क्या किया, मनसबदारी पदों को बढ़ा के चालीस हजार तक ले गए। कितने तक? चालीस। जैसे सपोज करो पार्टी में आता है ये प्रेसिडेंट, ये प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, ये सचिव, ये कौन सा कर रहा है, हाई कमांड हो गई, ऐसे कमांड करके मनसबदारी पद बढ़ा दिए। आपको कोई पूछे मनसबदारी पद किसके टाइम बढ़े, तो आप इसका जवाब दे दोगे। दूसरा, जो 500 से नीचे जिसके पास सैनिक होते थे उसे क्या बोलते थे? मनसबदार। सही, क्या बोलते थे? मनसबदार। जिस बंदे के पास सैनिकों की संख्या 500 से 2500 के बीच में होती थी उसे क्या बोलते थे? अमीर। अब आपको कोई पूछे अमीर क्या, ये अमीर की फोटो है, मतलब एक अमीर चार पांच सैनिक वगैरह एकदम अमीर साहब चल रहे हैं। आप कभी भी देखोगे कि कोई डीएम वगैरह होते हैं, एक दो गन्नर रखते हैं अपने पास ऐसे, भाई डीएम साहब है गन्नर। जब कैबिनेट सेक्रेटरी आते हैं तो सोचो कितनी फोर्स रहती होगी, या फिर आर्मी वालों कितनी फोर्स वगैरह जनरल वगैरह में रहते हैं। अगर मेजर जनरल आ जाए, लेफ्टिनेंट जनरल आ जाए, ठीक है, उनके पास कितनी आर्मी वगैरह आगे पीछे रहती है। तो ये थे अमीर। अब अमीर के पास कितना है? 500 से 2500 से आदमी वाला क्या कहलाता था? अमीर। अब जिसके पास अमीर आजम, अब आपसे कोई पूछे कि अमीर आजम क्या है, अमीर आजम वो होता था जिसकी सैनिकों की संख्या 2500 से लेके 5000 के बीच में, उसे बोलते थे अमीर आजम। 5000 से ऊपर सैनिक वगैरह रखने वाला आदमी था जिसके पास मनसबदार ऊपर थे, 5000 से ऊपर मनसबदारी वाला आदमी होता था। खाने जमा, खाने खाना, अब खाने खाना वगैरह ऐसे थे ये, मतलब एकदम आते ये खाने खाना आ रहे हैं, खाने जैसे जो भी एकदम राज हिंदू राजा वगैरह जिन्होंने अधीनता स्वीकार की उनको खाने जामा या खाने खाना बोला जाता था। आपसे कोई पूछे मनसबदार 500 से नीचे जिसको मनसब प्राप्त हो, 500 से 2500 आदमी के बीच में वो अमीर कहलाएगा, उससे ऊपर अमीर आजम, उसके बाद में खाने जामा और खाने जाना, ठीक है, खाने जमा और खाने खाना। आप जवाब दोगे इस चीज का, एग्जाम पूछे तो। अब मनसबदारी में क्या था, अकबर ने कहा कि जो भी मनसब है वो अपने साथ जात रखेगा और सवार रखेगा। अब जात और सवार क्या होता है? जात होता है पैदल सैनिक, जैसे देखो ये चल रहे हैं, ये पैदल सैनिक क्या है, ये क्या है, जात। क्या क्या बोल सकते हो इसको? जात। और जो सैनिक घोड़े पे सवार रहेंगे उन्हें क्या बोलेंगे? सवार। क्या बोलोगे? सवार और जात। अब अकबर ने उसी समय मनसबदारी पद्धति में जात और सवार शुरू की, तो कहा कि जो 5000 से नीचे के जितने भी मनसबदारी है, मनसबदार पद वाले बंदे हैं, उनको तीन श्रेणियों में डिवाइड कर दिया। देखो आप स्कूल में जाओगे, कह दो क्या हो, स्कूल में टीचर है, प्राइमरी टीचर थर्ड ग्रेड, पांचवीं तक पढ़ाते, तो पांचवीं तक दसवीं तक पढ़ाते हैं सेकंड ग्रेड, इलेवन ट्वेल्थ वालों को पढ़ाते हैं फर्स्ट ग्रेड, श्रेणी के टीचर होते हैं ना, फर्स्ट ग्रेड टीचर वगैरह। उसी समय कहा कि जो 5000 से नीचे के जो मनसबदार है, अगर वो ढाई हजार जात रखते हैं, ढाई हजार सवारी रखते हैं, तो वो फर्स्ट ग्रेड के। अगर सवार कम है, मतलब घोड़े वगैरह कम है, पैदल सैनिक ज्यादा है, तो वो क्या होंगे?
सेकंड ग्रेड के टीचर के टाइप। जिनकी श्रेणी थर्ड होगी वो क्या होंगे? जिनके घोड़े वाले दस पंद्रह घोड़े और अधिकतर पैदल सैनिक हो, वो क्या होंगे? थर्ड श्रेणी के। ओके, अब आगे उसी समय एक और पद शुरू किया मनसबदारी पद्धति के अंदर, कहा कि घोड़ों का विभाग होगा और उस विभाग को बोला जाता दो अस्पा सिंह अस्पा। पूछे ये किसने शुरू किया? दो अस्पा सिंह अस्पा, घोड़ों का एक विभाग दल जहांगीर ने शुरू किया। जवाब दे देना कि जहांगीर ने शुरू किया, क्या किया? दो अस्पा। ये अब अपना चैप्टर खत्म हो रहा है, ये लास्ट स्लाइड है, इसके अंदर देखो क्वेश्चन चार पांच बनेंगे, ज्यादा नहीं बनेंगे। देखो आज हम आर्मी वगैरह में देखते हैं, अपने देश में देखते हैं कि एनएसजी कमांडो अलग है, बीएसएफ अलग है, आर्मी वाले अलग है। उसी तरह मुगल दरबार में तीन तरह के सैनिक होते थे। कौन से? पहला कौन सा सैनिक? मनसबदार। मनसबदार का मतलब ये देखो हिंदुस्तान है, ठीक है। अब यहां के जो भी हिंदू राजा वगैरह थे जिनको मनसब प्राप्त है, ठीक है, ये जो भी मुस्लिम राजा वगैरह है, इनको कहते हैं कि आप अपनी सेना में सैनिक रखिए, उसका खर्चा आप उठाओगे, उसकी वेशभूषा, ड्रेस, ट्रेनिंग वगैरह सब वो करेंगे। जैसे अगर स्टेट की पुलिस है, उसका खर्चा कौन उठाती है? स्टेट गवर्नमेंट उठाती है। उसी तरह मनसबदार उनकी भर्ती करेंगे सारे सारे सैनिकों की, तो आप स्टेट पुलिस मान लो, मनसबदारों की भर्ती होगी, ये मुगल सैनिक ही माने जाएंगे। आज अगर स्टेट का कोई सिपाही है तो वो भारत सरकार का है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी माना जाता है वो, अगर आवश्यकता होने पर सेंट्रल गवर्नमेंट उनको डायरेक्शन दे सकती है। उसी तरह मनसबदारों को अब सपोज करो, यहाँ आगरा में और दिल्ली में पूरी मुगलों की सेना थोड़ी रहती थी, यहाँ पर भी रहती थी, यहाँ मनसब, हर हिंदुस्तान के हर कोने में सेना पड़ी है। तो ये कौन सी सेना? मनसबदारी, ठीक। अब अब दूसरी आती है, दूसरे सिपाही कौन से आते हैं? ये देखो, दूसरे सिपाही को बोला जाता है अहदी सैनिक, अहदी। अब आपको कोई पूछे अहदी क्या है? अहदी, अहदी सैनिक कौन से होते हैं? देखो आज एनएसजी कमांडो है, उनकी सैलरी ज्यादा है ना, जैसे दिल्ली पुलिस और स्टेट की पुलिस में सैलरी में डिफरेंस होता है, उसी तरह अहदी सैनिक थे, वेल ट्रेंड सैनिक, उनकी भर्ती खुद बादशाह करते थे। उनको जैसे नॉर्मल सैनिक को पांच रुपया मिलता था, पांच रुपया मतलब पांच चांदी के सिक्के, जबकि अहदी सैनिक को पांच सौ रुपए मिलता था। कितने? पांच सौ रुपए। तो अहदी सैनिक बारह हजार थे। कहते हैं कि मूवी वगैरह में देखो बादशाह की आर्मी आ गई, तो कौन सी आर्मी? अहदी सैनिक। दूसरे, तीसरा टाइप टाइप का सैनिक था दाखिली सैनिक। अब जैसे नॉर्मल अपने बीएसएफ वगैरह सीआरपीएफ के सैनिक होते हैं, उनका मनसबदारी से जो स्टेट पुलिस से ज्यादा पैसा होता है उनका, उनको बोलते हैं दाखिली सैनिक। इनकी बीएसएफ वगैरह की वैकेंसी कौन निकालता है? सेंट्रल गवर्नमेंट। उसी तरह दाखिली सैनिक की वैकेंसी कौन निकालता? बादशाह, भर्ती वगैरह सब कुछ करता, लेकिन उनको भेजते कहां पे?
स्टेट्स में मनसबदारों के, कि वहां पे जाके काम उम करो। आज देखो सीआरपीएफ वगैरह हर स्टेट में आपको मिलेगी, ठीक है। अब आपको उसी तरह जो सैनिक खुद के, देखो मैं जैसे एनसीसी में था, एनसीसी में ड्रेस वगैरह कोड वगैरह सारा कौन देता है? एनसीसी देते हैं। जिस सैनिक का पूरी की ड्रेस राज्य देता, खाना पीना घोड़े वगैरह स्तर, उसे क्या, उस सैनिक को क्या बोलते हैं? बरगीर। क्या? बरगीर। और जो सैनिक किराए पे आता और खुद के सामान लेके आता, उस सैनिक को क्या बोलते थे? सिलेदार। ठीक, इसी के साथ भाइयों ये वीडियो खत्म होता है। आप ज्योग्राफी क्लास आने वाली है, आप उसके अंदर जुड़े रहिए, ठीक। और कमेंट वगैरह वीडियो खत्म हो जाए तो भी करते रहा करो, ठीक है। और नेक्स्ट टाइम आज थोड़ा मैं स्पीड से लास्ट में इसलिए चलाऊंगी, थोड़ा बहुत यार लंबा हो जाता है ना वीडियो। सारा भाई राम राम, जुड़े रहो सारा भाइयों को जय हिंद। कितना के है?